हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में आप सबका फिर से बहुत वेलकम करती हूँ। तो देखिए आज हम लोग यहाँ सीखने जा रहे हैं Strawberry Cake बनाना, और वो भी 1 kg में हम लोग यहाँ बनाएंगे। तो परफेक्ट माप के साथ, साथ आप सीखिए 1 kg में Strawberry Cake बनाना। यहाँ पर देखिए मैंने 3 स्पॉन्ज तैयार करके रखा हुआ है, तीनों का मुझे केक आज बना के तैयार करना है। और हम लोग इसको तीनों को लेयर में कट कर लेते हैं। माप मैं आपको बतलाती हूँ। तो मैंने जो यहाँ पे सबसे बड़ा वाला स्पॉन्ज तैयार करके रखा है, जिसको मैं अभी आपको दिखलाऊंगी 1 kg का बना के, ये वाला, इसको मैंने 140 ग्राम करके 2 कप प्रेमिक्स लिया था। 140 ग्राम करके 2 कप प्रेमिक्स मैंने लिया था 1 kg का बनाने के लिए। बाकी दोनों एक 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 एक, जो आप अलग-अलग देख रहे हैं मोल्ड में, इसमें मैंने अलग 140 ग्राम करके दोनों में एक एक कप लिया है, और इस वाले में 2 कप लिया था क्योंकि इसको 1 kg बनाना है। तो फ्रेंड्स मेरे चैनल पर और भी मतलब कि दूसरे फ्लेवर का भी 1 kg का केक बना के मैंने दिखलाया है, वो भी ज़रूर देखिएगा जा कर के। यहाँ पर देखिए मैंने चॉकलेट को मेल्ट कर लिया है, वाइट चॉकलेट कंपाउंड है, और उसमें मैं ये कलर मिक्स कर रही हूँ। और ये कलर जो है ये कैंडी कलर के नाम से आता है, जो कि हम लोग को मिल जाएगा ऑनलाइन या मार्केट में भी। और यही कलर आप चॉकलेट गार्निशिंग बनाने के, के लिए इस्तेमाल कीजिएगा। Gel colour, water based colour इस्तेमाल मत कीजिएगा फ्रेंड्स। बेकरी वाले भी ना यही कलर इस्तेमाल करते हैं, वरना आपका जो मतलब कि चॉकलेट है वो बिल्कुल दरदरा हो जाएगा। और देखिए यहाँ मोल्ड में, गार्निशिंग मोल्ड में मैंने इसे मेल्ट किया हुआ चॉकलेट इस तरह से लगा के थोड़ा सा शुगर स्प्रिंकल डाल दिया है, और फिर वैसे ही दूसरा बना रही हूँ। देखिए बहुत ही ईजिली ये गार्निशिंग बन जाता है, बस उंगलियों से ऐसे करना है और इसे स्टिक करा देना है। जब ये चॉकलेट गीला ही है उसी टाइम में हम लोग यहाँ गोल्डन वाला स्प्रिंकल इसमें डाल रहे हैं। कोई भी स्प्रिंकल जो आपको पसंद है आप डाल सकते हैं। और गार्निशिंग को सेट हो जाने दीजिए। अभी जाड़े का समय है तो बाहर आराम से सेट हो गया, वरना आप फ्रीज में रख के सेट कर सकते। तो देखा आपने कितना अच्छा ये गार्निशिंग भी हमारा तैयार हो गया। इसको हम लोग केक में इस्तेमाल करेंगे। ये गार्निशिंग बनाने की डिटेल वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल पर डली हुई है, आप जाके देख सकते हैं कैंडी कलर के इस्तेमाल से कैसे मैंने बनाया है। तो देखिए यहाँ बोर्ड पे मैंने पहला वाला लेयर रख दिया है हमारे स्पॉन्ज का, और क्रीम देखिए मैं कितनी मोटी लेयर क्रीम की लगा रही हूँ, जिससे कि हमारा परफेक्ट 1 kg का केक बनेगा। अगर आप ज़्यादा क्रीम लगाइएगा तो आपका केक का वेट जो है ना वो ज़्यादा हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कितना थिक लेयर रख रही हूँ क्रीम की, बहुत ज़्यादा थिक लेयर मैं यहाँ पर क्रीम का नहीं रख रही हूँ।
और उसके बाद हम लोग डाल रहे हैं देखिए क्रश। तो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर बन रहा है इसलिए ये क्रश मैंने इस्तेमाल किया है। और स्पॉन्ज जो मैंने बनाया वो मैं वेनिला प्रेमिक्स से मैंने बनाया। चाहे तो आप वेनिला प्रेमिक्स का स्पॉन्ज बनाने टाइम वहाँ कुछ बूंद स्ट्रॉबेरी वाला एसेंस भी स्पॉन्ज बनाते समय ऐड कर सकते हैं, तो आपके स्पॉन्ज में भी टेस्ट आ जाएगा पूरा स्ट्रॉबेरी वाला। फिर से देखिए हमने लगाया क्रीम और क्रश। तो स्ट्रॉबेरी वाला बना रहे हैं इसलिए स्ट्रॉबेरी क्रश यहाँ हम लोग यूज़ कर रहे हैं। स्ट्रॉबेरी क्रश आपको मार्केट में मिल जाएगा या ऑनलाइन भी आप परचेज़ कर सकते हैं। ये क्रश जो है माला का क्रश है मेरे पास, जो अभी मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, और सच मानिए बहुत टेस्टी बनता है इससे cake, और पूरा स्ट्रॉबेरी का ना बहुत मस्त सा स्वाद आता है cake में। देखिए अब मैं यहाँ पर क्रम कोटिंग कर रही हूँ और क्रम कोटिंग करके आप मैं इसे फ्रिज में नहीं रखूँगी, मैं अभी ही इसको आइसिंग करूँगी। और क्रम कोटिंग करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं होता है फ्रिज में रखना। हाँ, जो नया नया सीख रहे हैं वो भले रख सकते हैं, क्योंकि उस वक्त उनको अंदाज़ा सही से नहीं मिल पाता है परफेक्ट, जब उन लोग फाइनल आइसिंग कर रहे होते हैं तो थोड़ा देर आप रख सकते हैं। लेकिन अगर आपको आदत हो गई है तो देखिएगा आप, आपसे आपको ऐसा लगेगा कि अरे क्या फ्रिज में रखना, ऐसे ही हो जाएगा, तो हो जाता है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए यहाँ पर जो है हम लोग पाइपिंग बैग से क्रीम लगा दिए हैं और अच्छे से कर दे रहे हैं स्मूथ इसको, और बाद में इसको स्क्रैपर लगा के भी हम लोग कर लेंगे चिकना। तो हो गया इतना चिकना। अब आपको बिल्कुल ईज़िली बतला रही हूँ कि समय भी आपका बचेगा। ये देखिए ऐसा स्क्रैपर होता है, बिल्कुल एक साइड में पूरा सीधा है, बस इसको चला दीजिए सीधे हाथ से पकड़ करके और आपका cake हो जाएगा तुरंत स्मूथ। और फिर ऊपर हम लोग लगा देंगे पैलेट नाइफ और इसे कर लेंगे इस तरह से चिकना। तो फ्रेंड्स ये करते करते होगा। और एक बात, अगर आप बिल्कुल परफेक्टली इसका आइसिंग करना चाह रहे हैं, बिल्कुल शार्प एज बनाना चाह रहे हैं, तो आपका क्रीम बहुत अच्छे से विप होना चाहिए। बहुत अच्छे से विप करके क्रीम को आप बिल्कुल स्टिफ पीक का बनाइएगा ना, तो आपका cake का एज बहुत शार्प और अच्छा बनेगा। अब यहाँ पे मैं बेक हेवन का कलर इस्तेमाल कर रही हूँ, जेल फूड कलर, और इसको थोड़ा सा पैलेट नाइफ में लगाने के बाद देखिए ज़रा सा मैंने लिया है और इसको हम लोग इस तरह से हल्का हल्का लगाएंगे पैलेट नाइफ से ही। और इस तरह से बहुत सुंदर सा शेड जो है हमारा, मतलब रेड कलर जो हमने इस्तेमाल किया है उसका बहुत सुंदर सा शेड आ जाएगा। और देखिए यहाँ पर मैंने ऊपर भी लगा दिया और साइड में भी ऐसे घुमाते हुए इसी कलर को फैलाएंगे। फिर से एक बार स्क्रैपर यहाँ चला देती हूँ, तो देखिए चिकना हो गया और ऊपर से भी कर लिया बराबर। अब साइड में हम लोग थोड़ा सा जिगजैग वाला डिज़ाइन दे देंगे, थोड़ा अच्छा लगेगा। तो देखिए कटिंग जैसा बना होता है स्क्रैपर में, आपको लेना है और बस ऐसे घुमा देना है और बहुत सुंदर सा इसमें डिज़ाइन जैसा आ जाएगा। देखिए तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा बेस हो गया है तैयार और अब हम लोग करने जा रहे हैं इस पर खूब खूबसूरत सा डिज़ाइन। तो उसके लिए हम लोग ले रहे हैं यहाँ पर स्ट्रॉबेरी वाला कुछ ड्रॉप्स एसेंस, और एसेंस के बाद हम लोग डाल रहे हैं थोड़ा सा हम लोग रेड कलर, बेक हेवन का ही मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ। कलर डालने के बाद हम लोग डाल रहे हैं अब यहाँ जेल। तो देखिए ये न्यू जेल जो है ये है न्यूट्रल जेल, बिल्कुल न्यूट्रल है, इसमें कोई कलर नहीं है, कोई कोई भी फ्लेवर नहीं है, बस आपको लेना है और ऐड करना है। चाहे आप किसी भी फ्लेवर का बना रहे हो, चाहे पाइनएप्पल बना रहे हो तो आप येलो कलर मिक्स कर लीजिए, उसमें पाइनएप्पल एसेंस मिक्स कर लीजिए। तो ऐसे अपनी इच्छा अनुसार आप इस जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी भी मिला दे रही हूँ क्योंकि ये बहुत ठीक है और इसको बहुत अच्छे से हम लोग मिला लेंगे। तो न्यू जेल के चॉकलेट वाला जो जेल आता है उसका भी मैंने वीडियो बनाया है इसके पहले, तो जा कर के देख सकते हैं। और आप चॉकलेट वाला गार्निश जो ग्लेज़ है, जो अभी मैं ये इस्तेमाल कर रही हूँ, इसको ग्लेज़ भी बोलते हैं, जेल बोलिए ग्लेज़ बोलिए, तो वो चॉकलेट वाला ग्लेज़ भी मैंने बतलाया है, तो जा कर के ज़रूर देखिएगा। और देखिए यही वाला जो ग्लेज़ और जिसको जेल में मैंने बोल रही थी और उसमें कलर मिक्स किया था, उसको देखिए कितने अच्छे से हम लोग यहाँ फैला रहे हैं। इसी से हम लोग कर लेंगे यहाँ ड्रिपिंग साइड में। और देखिए यहाँ पर कितना ज़्यादा सुंदर कलर इसमें आया है। तो आप जो भी कलर इस्तेमाल करना चाहें इस न्यूट्रल जेल में इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी ऑनलाइन ना बहुत सस्ता भी मिल रहा है, लेकिन हाँ एक्सपायरी डेट वगैरह ज़रूर देख लिया करिए जब भी आप ख़रीदते हैं, क्योंकि बड़ा डब्बा है मेरे पास, अगर इतना बड़ा डब्बा लेते हैं तो बहुत दिनों तक चलेगा भी, तो एक्सपायरी डेट उसकी लंबी होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, वरना आप छोटा डब्बा ले लीजिएगा। देखिए यहाँ पाइपिंग बैग में मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा कलर, और ऐसा मैं क्यों कर रही हूँ वो देखिएगा, बहुत सुंदर सा ना शेड निकल करके आता है। थोड़ा सा कलर डाल करके ना मिला दिया अच्छे से। और जो नोज़ल मेरे हाथ में है, वन ई नोज़ल है मेरे हाथ में, और यहाँ पर मैंने उसमें एक साइड से क्रीम भर लिया है। और अब मैं देख रही हूँ कि अब हमारा शेड के साथ क्रीम निकल के जब आना स्टार्ट होगा उसके बाद ही हम लोग काम करेंगे। तो देखिए यहाँ शेड निकलना स्टार्ट हो गया है, तो हम लोग अब यहाँ पे देखिए कॉर्नर पे काम कर रहे हैं। और ये जो काम है ना, ये मतलब जो डिज़ाइन मैं अभी डाल रही हूँ वन ही नोज़ल से, ये वाला ना ज़्यादा क्रीम आपका नहीं लगेगा, वरना आप बड़ा बड़ा रोजेट वगैरह भरिएगा ना तो फिर आपका क्या होगा कि क्रीम का वेट की वजह से आपका cake का वेट बढ़ जाएगा। और इसलिए मैं नहीं चाह रही हूँ कि 1 kg का ये cake का वेट ज़्यादा चला जाए, क्योंकि आज मैं आपको यहाँ 1 kg का cake बतला रही हूँ बनाना। तो फ्रेंड्स इसके पहले मैंने डाला था चॉकलेट वाला भी 1 kg वाला। तो देखिए यहाँ पर मैं ना बॉर्डर कर दे रही हूँ, सेम नोज़ल है मेरे पास। और यहाँ पर ये एडिबल वाला बटरफ्लाई बहुत सुंदर भी लगता है और आप इसको खा भी सकते हैं, चाहे ऑनलाइन ले लीजिए चाहे आप मार्केट से परचेज़ कर लीजिए। और ये एडिबल वाला बटरफ्लाई को हम लोग लगाएंगे। तो जब भी मेरे पास कोई बच्चे लेने आते हैं cake और उनको पता जब चलता है कि, कि आंटी ये, ये जो बटरफ्लाई इसको खा भी सकते हैं क्या, तो उनको बोलते हाँ खा भी सकते हो, तो बहुत खुश हो जाते हैं कि अरे अरे इसको तो खा भी सकते हैं, सिर्फ सजा ही नहीं सकते। तो बहुत अच्छा भी लगता है। और यहाँ पर देखिए गार्निशिंग हमारी तैयार थी। तो गार्निशिंग जो हमने बनाया था उसको हम लोग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स मैंने आपको बतलाया कि जब भी आप वाइट चॉकलेट वाला गार्निशिंग तैयार करते हैं, कलर डालना चाहते हैं तो कैंडी कलर का ही इस्तेमाल करिएगा, तभी जो है ना आपका चॉकलेट सही रहेगा, वरना बिल्कुल दरदरा हो जाएगा और फट जाएगा, पूरा ख़राब हो जाएगा चॉकलेट। क्योंकि मतलब कि वाटर बेस्ड वाला और जेल वाला में भी ख़राब हो जाता है। और देखिए यहाँ पर हम लोग यहाँ पर डाल रहे हैं चोको चिप, वाइट कलर की भी डाल दिया और ब्लैक कलर की भी, तो दोनों मिक्स करके डाल दिया। अब हमारा ये cake जो कि 1 kg में बना है, बन के हो गया तैयार। देखिए कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है और जेल के साथ खूबसूरती बढ़ गई है cake की। और यहाँ पर देखिए अब हम लोग वेट कर लेते हैं। पहले मैं इसे ग्राम में ले आती हूँ और उसके बाद इसको कर लेंगे वेट और बतलाऊंगी मैं आपको कि कितना हमारा वेट हुआ इस cake का। तो फ्रेंड्स ये 1 kg से थोड़ा सा ज़्यादा है। और ये जो cake का हमारा वेट हुआ 1 kg और 83 ग्राम, तो बिल्कुल परफेक्ट इसका माप आज आया है। और क्योंकि हमारे बोर्ड का जो वेट है, cake वाले बोर्ड का नीचे जो लगा है वही 80 ग्राम का है। तो 83 ग्राम में 80 ग्राम तो बोर्ड का वेट है, बाकी 3 ग्राम सिर्फ ज़्यादा है। तो आप इस तरह से अगर क्रीम की लेयरिंग करते हैं तो आपका वेट ज़्यादा नहीं जाएगा और आपका परफेक्ट माप का cake बनेगा। और जो हमने मतलब कि जो हमने लिया था प्रेमिक्स, वो 140 ग्राम करके 2 कप हमने लिया था 1 kg cake के लिए। और एक छोट ये वाला इधर एक cake मैंने बनाया है, ये भी एक cake मैंने आधा किलो का बना के तैयार किया है और सेम डिज़ाइन लगभग हमने सेम डिज़ाइन ही इसका भी बना के तैयार किया है। तो 2 cake मुझे बनाना था और दोनों ही देखिए बन के रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी ज़रूर बतलाइएगा, आप कुछ सीख पाए या नहीं सीख पाए ज़रूर बतलाइएगा। और हाँ, साथ ज़रूर जुड़े रहिएगा क्योंकि आप सब दोस्तों के सपोर्ट के साथ मैं काम कर पाती हूँ और अकेले तो मैं नहीं कर पाती हूँ फ्रेंड्स। तो आप सबका सपोर्ट का ज़रूरत है। और जो दोस्त मेरे नए नए अभी देख रहे हैं तो ज़रूर चैनल से जुड़ जाइए, हम लोग साथ मिलके बनाएंगे सुंदर सुंदर beautiful cakes. Thank you, bye bye.